हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, रोज़ की तरह एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ढेर सारे ऐसे नए नए कमाल के hacks और कुछ ऐसे अमेजिंग से tricks जिनको देखने के बाद आपके घर के हर मुश्किल से मुश्किल काम भी बहुत आसान हो जाएंगे और सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी जानकारी जिसे देखने के बाद आप भी चौंक जाएंगे कि सैंडल के ऊपर ऐसे माचिस की तीली रखने से क्या फ़ायदा होगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं आज की इस यूजफुल वीडियो को। हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं आज की सबसे पहले इंटरेस्टिंग और यूजफुल ट्रिक को। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज का सबसे इंपॉर्टेंट और यूजफुल हैक। तो ये वाला हैक दोस्तों आपके बहुत काम आने वाला है क्योंकि साबुन के साथ आज हम इस्तेमाल करने वाले हैं नारियल तेल का। ऐसा हैक आपने आज से पहले कभी भी नहीं देखा होगा। आमतौर पर हम सभी लोग साबुन का इस्तेमाल सिर्फ नहाने के लिए या कपड़ों को धोने के लिए करते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाली हूँ जिसे देखने के बाद आप हमेशा इसका यूज़ करोगे। तो इसके लिए आपको किसी भी ब्रांड का कोई भी एक साबुन लेना है और इस तरीके से जैसे मैंने यहाँ पे इसको ग्रेट किया है, ग्रेटर की मदद से थोड़ा सा बस आपको ग्रेट कर लेना है। अब यहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ेगी नारियल तेल की। तो इस तरीके से आपको नारियल तेल लेना है और थोड़ा सा नारियल तेल इसमें से निकाल के साबुन के अंदर आपको डाल देना है। ये वाला हैक दोस्तों बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, आपके बहुत काम आएगा। तो यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से आपको सबसे पहले तो मिक्सअप कर लेना है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी आप इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे और ये आपको कैसे फ़ायदा पहुंचाएगा।
तो दोस्तों
तो वैसे तो मैंने यहाँ पर नारियल तेल का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप यहाँ पे नारियल तेल की जगह पे आमंड ऑयल का या फिर जो भी हेयर ऑयल आपके पास है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। और इन दोनों चीज़ों को ना आपको सबसे पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर मैंने साबुन को ग्रेट किया है, आप साबुन के जो बचे हुए टुकड़े होते हैं छोटे छोटे, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पर जब अच्छी तरीके से इनको मिक्स कर लेते हैं तो इस तरीके से बनकर पेस्ट की तरह एक तैयार हो जाता है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बनाकर दिखाया है, आप इसे ज़्यादा मात्रा में बनाकर रख सकते हो। अब दोस्तों सर्दियाँ आ गई हैं, लेकिन हमारे जो हाथ होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, ये हम सभी जानते हैं। इसके लिए हमें महंगे महंगे लोशन क्रीम लेके आने पड़ते हैं, लेकिन आप साबुन को इस तरीके से ऑयल के अंदर ग्रेट करके आप मिक्स करके रख लीजिए। आपको ना कभी मार्केट से महंगी क्रीम की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी सॉल्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी। ये इतना बेहतर काम करता है कि आपके हज़ारों रुपए ये बचा सकता है। सर्दियों के दिनों में हमारे हाथ बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, रूखे हो जाते हैं और जैसे झुर्रियाँ सी पड़ जाती है ऐसे हो जाते हैं। तो आप ना हमेशा इस तरीके से नारियल तेल या कोई भी ऑयल के साथ मिलाकर साबुन को इस्तेमाल करिए। कभी भी आपको अलग से ना कोई लोशन लगाने की ज़रूरत है, ना ही आपको ख़रीद के लेके आने की ज़रूरत पड़ेगी। इस तरीके से नहाने से पहले आप इसका इस्तेमाल कर लीजिए, आपकी स्किन बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज भी हो जाएगी और कभी भी आपकी स्किन ड्राई नहीं होगी। तो यहाँ पर ये वाला हैक उन सभी लोगों के बहुत काम आने वाला है जिनकी स्किन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ड्राई है या फिर सर्दियों के दिनों में बहुत जल्दी ड्राई हो जाती है। आई होप कि आपको ये ट्रिक बेहद पसंद आई होगी। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं एक और यूजफुल हैक की तरफ। ये वाला हैक है दोस्तों हमारी वेस्ट हो चुकी मेडिसिन को लेकर।
अक्सर हम सभी लोग क्या करते हैं, जब भी दवाइयाँ लेकर आते हैं, एक्सपायर हो जाती है तो इनको फेंक दिया करते हैं, लेकिन इन्हें फेंकने की गलती आज के बाद आप बिल्कुल भी करना पसंद नहीं करेंगे। तो सबसे पहले आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है ये मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि इन दवाइयों के ऊपर ना हमारे काफ़ी सारे पैसे लगे होते हैं, तो इन्हें वेस्ट करने की गलती तो हम बिल्कुल नहीं करेंगे, क्यों ना हम इसका इस्तेमाल कर लें। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले मैंने दो इस तरीके की टैबलेट ले ली है, ये एक्सपायर हो चुकी थी और घर में ऐसे ही पड़ी थी, तो मैं हमेशा इनको फेंकती नहीं हूँ, इसी तरीके से सेव करके रखती हूँ ताकि किसी ना किसी काम में ज़रूर इस्तेमाल हो। तो यहाँ पर इस तरीके से आप ना इसको पहले बारीक कूट लीजिए, उसके बाद एक ग्लास पानी के करीब इसके अंदर डाल दीजिए, इसे ज़्यादा मत डालिएगा। अब इस दवाई को ना पानी के अंदर अच्छी तरीके से मिला लीजिए। अब इसके अंदर आप डाल दीजिए आधे चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, जो हम खाने में हल्दी यूज़ करते हैं ना वही हल्दी आपको लेनी है, बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है। ये दोनों ही चीज़ें मिलकर एक स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन बन जाता है जो कि हर तरीके के कीटाणु बैक्टीरिया को मारने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। वैसे तो दोस्तों हम toilet को हमेशा साफ़ और नीट एंड क्लीन रखते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को अक्सर जो है यूरिन इन्फेक्शन की दिक्कत हो जाती है और उनका जो toilet होता है उसमें से कई बार जो है बैक्टीरिया वगैरह की वजह से जिन लोगों को यूरिन इन्फेक्शन नहीं होता उन्हें भी हो जाता है। तो यहाँ पर आप इस सॉल्यूशन का इस्तेमाल करिए जिससे कि आप हर तरीके के खतरे और यूरिन इन्फेक्शन से खुद को बचा सकें। बस इस तरीके से पाँच मिनट के लिए आपको रखना है, उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से आपको इस तरीके से इसे साफ़ कर लेना है, जिससे कि जितने भी बैक्टीरिया होंगे, जितने भी कीटाणु होंगे वो पूरी तरीके से डिसइंफेक्ट हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों यूरिन इन्फेक्शन की जो दिक्कत है वो सबसे ज़्यादा महिलाओं में होती है, तो ये वाली ट्रिक महिलाओं के बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वाली ट्रिक भी बहुत पसंद आई होगी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक की तरफ। ये वाला हैक भी आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। अगर आप महिलाएं हैं या फिर जेंट्स हैं, जो भी हैं, आप दोनों के ही ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। तो यहाँ पर इस तरीके से जब भी कभी भी हम नए स्लीपर, जूते या चप्पल कुछ भी लेकर आते हैं ना, तो इनकी जो जॉइंट्स होते हैं कई बार ये बहुत ज़्यादा ना जल्दी टूट जाया करते हैं। ये हमने अक्सर देखा है, कई बार हम चलते चलते भी ये रास्ते में निकल जाते हैं, टूट जाते हैं, जिससे कि हमें इन्हें ठीक कराने का टाइम नहीं मिल पाता। लेकिन जब कभी भी आप नए चप्पल या जूते लेकर आते हैं ना, तो हमेशा इस काम को ज़रूर से करिएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, माचिस की तीली को इस तरीके से ना सबसे पहले आपको ऐसे जला लेना है और इस तरीके से थोड़ा सा दूरी से ना आपको हल्का हल्का इसे गर्म कर लेना है, जिससे कि जो इसका प्लास्टिक है ना वो अच्छी तरीके से थोड़ा थोड़ा मेल्ट हो जाएगा और जब आप इसे ऐसे प्रेस करेंगे ना तो वो अच्छी तरीके से चिपक जाएगा। इस तरीके से करने से ना आपकी कभी भी जूते चप्पल जल्दी से फटेंगे नहीं और यहाँ से निकलेंगे भी नहीं। अक्सर ये जॉइंट्स ना बहुत जल्दी से निकल जाते हैं या फिर फटना शुरू हो जाते हैं, जिसके लिए कई बार हमें ये मोची से सिलाई लगानी पड़ती है, लेकिन वो देखने में बहुत ही ज़्यादा गंदा और ख़राब लगता है। तो इससे बचने के लिए आप हमेशा इस ट्रिक का इस्तेमाल करिए, ये आपके बहुत ही काम आने वाला है। मैं जब भी कभी भी नए चप्पल या सैंडल लेकर आती हूँ हमेशा इस ट्रिक का यूज़ ज़रूर करती हूँ, क्योंकि इससे जो इसकी जॉइंट है ना वो अच्छी तरीके से आपस में फिक्स हो जाते हैं और जल्दी से ऐसे चप्पल या सैंडल जो नहीं होती है वो कभी भी नहीं निकलती हैं। तो I hope कि आपको ये ट्रिक भी बेहद पसंद आई होगी और आपके काम ज़रूर आएगी, इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं एक और यूज़फुल हैक की तरफ। ये वाला हैक भी हमारी सारी हाउस वाइफ के बहुत काम आने वाला है, क्योंकि हाउस वाइफ जितनी भी होती है काम में हमेशा बिजी रहती हैं, तो कुछ ऐसे स्मार्ट Hacks और कुछ चीज़ें हमें ज़रूर पता होनी चाहिए जो कि हमारे घर के कामों को बहुत हद तक आसान कर सके।
तो यहाँ पर एक ऐसा ही हैक लेकर आई हूँ मैं आपके लिए घर के सामान को लेकर। अक्सर कई बार हम जब भी घर का कोई भी सामान या कोई भी पैकेट नया खोलते हैं तो अक्सर जब भी उसे किसी बर्तन में या किसी कंटेनर में ट्रांसफ़र करते हैं तो कई बार वो पैकेट में सामान ऐसे ही रह जाता है। जैसे कई बार हमारे खाने पीने का सामान होता है या फिर कपड़े धोने का पाउडर हो गया या कोई भी ऐसा सामान जो कि अक्सर ऐसे पैकेट में हमें रखना पड़ जाता है। लेकिन इससे होता क्या है, कई बार ये पैकेट ऐसे ही खुला रह जाता है या फिर गिर जाता है इसमें से सामान और ख़राब हो जाता है। इसके लिए दो ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ, ये आपके बहुत काम आने वाली है। पहली ट्रिक तो ये है, इस तरीके से कट करने के बाद आप इसको इस तरीके से इस पर बांध दीजिए। ये बहुत ही ईजी और आसान तरीका है जिससे कि पूरी तरीके से फिक्स हो जाता है और इसमें रखा हुआ सामान को बांधने के लिए आपको अलग से किसी रबड़ बैंड या किसी डोरी की ज़रूरत नहीं पड़ती है और इस तरीके से बांधने के बाद सामान बिल्कुल फिक्स हो जाता है, ख़राब नहीं होता, ना ही गिरता है। दूसरा तरीका यहाँ पे है दोस्तों, इस तरीके से आपको कोई भी एक कागज़ या न्यूज़पेपर, टिश्यू पेपर कुछ भी आपके पास है वो ले लीजिए और इस तरीके से पैकेट को जहाँ से आपने कट किया है वहाँ पे आपको लगा देना है। अब यहाँ पे चिमटे को ऐसे गर्म करने के बाद आपको इस तरीके से इसके ऊपर लगाना है, जिससे कि ये एक बार में पूरी तरीके से फिक्स हो जाता है और इसमें रखा हुआ सामान बिल्कुल ऐसे सील पैक हो जाता है जैसे कि हम मार्केट से सील पैक करके लेकर आते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से। ये वाली ट्रिक भी दोस्तों आपके काफ़ी काम आने वाली है। I hope कि आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों ये कुछ छोटे छोटे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स थे और कुछ ऐसे यूजफुल हैक थे जो कि आपके घर के कामों को बहुत हद तक आसान कर देते हैं और साथ ही साथ कई बार जो हमारे जो ऐसे काम होते हैं जिनके बारे में पता नहीं होता और फालतू पैसे हमारे खर्च हो जाते हैं, उन कामों को भी आसान करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आज की ये वीडियो और ये सारी ट्रिक्स आपके बहुत काम आएंगी। हमेशा की तरह दोस्तों वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। मैं अपनी वीडियो का एंड आज यहीं पर करती हूँ। जल्दी ही मिलूंगी आपसे दोस्तों फिर एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।